Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका Aadhar card खो जाता है और आपको Aadhar card नहीं मिल पाता है तो आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से या लैपटॉप से अपना Aadhar card कैसे निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, technical Raghav YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं बबलू राघव। दोस्तों अगर आप मोबाइल यूज कर रहे हैं या लैपटॉप यूज कर रहे हैं, बात एक ही है, तो आपको गूगल पे लिखना है Aadhar card. Aadhar card लिखने के बाद आपको एंटर मारना है और एंटर मारने के बाद आप सबसे ऊपर जो वेबसाइट देख रहे हैं मुख्य पृष्ठ, तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप वेबसाइट को देख लीजिए udidai dot G O V dot in. तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो Aadhar card की जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। अगर आप इसकी लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं तो आप सबसे ऊपर ऑप्शन देख रहे हैं इस जगह पे, तो आप यहाँ से लैंग्वेज जो है वो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसे इंग्लिश कर लेता हूँ। इसमें आपको अब नीचे आना है और यहाँ पे आप ऑप्शन देखिए, ये ऑप्शन जो है लॉस यूआईडी, तो आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे एक अलग पेज जो है वो ओपन हो जाएगा। अब आपको इसमें दो ऑप्शन यहाँ पे आपको दिए हुए हैं, पहला है आधार नंबर और दूसरा है इनरोलमेंट नंबर। और दोस्तों आप इसी वेबसाइट पे यहाँ पे आप देखिए डाउनलोड आधार, आप इस पे भी क्लिक कर दीजिए डाउनलोड आधार पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आधार आपको दो ऑप्शन देता है डाउनलोड करने का, पहला है इनरोलमेंट आईडी और दूसरा है आधार। अगर आपके पास इनरोलमेंट नंबर है तो आप Aadhar card download कर सकते हैं। अगर आपके पास आधार नंबर है, जैसे मैंने आधार पे क्लिक किया तो आप आधार नंबर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपके ऊपर यह है कि आप इस वेबसाइट से आप चाहते क्या है, या आधार नंबर चाहते हैं या इनरोलमेंट नंबर चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना नाम डालना है जो आपके Aadhar card में है, तो मैं यहाँ पे अपना नाम डाल देता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद आपको ये जो नंबर है फोर टू थ्री फोर आपको इस जगह पे डालना है। इसके बाद आपको नीचे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेंड वन टाइम पासवर्ड पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए ये एंटर ओटीपी का जो ऑप्शन है, आपके एक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया हुआ, वो ओटीपी आपको इस जगह पे डालना है। तो मेरे पास ओटीपी आ चुका है तो वो ओटीपी इसमें डाल देता हूं।
और इसके बाद जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने आधार नंबर लिया है और यहाँ पे मुझे वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे मैं वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करूंगा तो मेरे मोबाइल नंबर पे मेरा आधार नंबर आ जाएगा। अब इसके बाद मुझे करना क्या है, जैसे कि मेरे पास आधार नंबर मेरा आ चुका है तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको आना है इस वेबसाइट पे। यहाँ पे मैंने आधार पे क्लिक किया है तो मुझे इस जगह पे अपना आधार नंबर डालना है। तो आधार नंबर डालने के बाद फिर मुझे अपना फुल नेम डालना है। तो मैं यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल के दिखा देता हूँ। इसके बाद मुझे अपना फुल नेम डालना है तो मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ अपना। फिर पिन कोड, पिन कोड डालने के बाद ये आपको इमेज डालना है। इसके बाद मुझे गेट वन टाइम पासवर्ड पे क्लिक करना है। इसके बाद एक पॉपअप मैसेज आता है तो यहाँ पे हमें कंफर्म करना पड़ता है। कंफर्म करने के बाद मेरे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया है, वो ओटीपी जो है मुझे यहाँ पे डालना है इस वाले ऑप्शन में। जैसे मैं उस ओटीपी को यहाँ पे डालता हूँ, मेरा Aadhar card जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। जैसे मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ, जैसे मैंने ओटीपी इसमें डाल दिया है तो आप देखेंगे कि मेरा Aadhar card जो है वो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताऊं, जैसे आप Aadhar card को ओपन करते हैं तो यहाँ पे एक पासवर्ड पूछते हैं। पहले ये पासवर्ड होता था हमारा पिन कोड, पर अब ये पिन कोड नहीं है। जैसे अगर आपका नाम रवि है या राहुल है तो आपको अपने सबसे पहले अपने चार शब्द नाम के लेने हैं। पहला कैपिटल होना चाहिए, जैसे रवि है तो कैपिटल आर, फिर ए वी आई, उसके बाद आपकी डीओबी की ईयर, जैसे आपकी ईयर जो है उन्नीस सौ सत्तानवे है या तिरानवे है तो वो आपको डालना है और इसे ओपन कर लेना है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, और अगर आप ऐसे वीडियो और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।